नमस्कार, Nagpur_Hulchul में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
Azad youth force, Sindhu Yuva Shakti, Lions Club of Smart City, Nagpur, Jio Dil Se आदि संस्थाओं के सहयोग से आयोजित एक शाम नेताजी सुभाषचंद्र बोस के नाम कार्यक्रम की रंगारंग शुरुआत उत्साह भरे वातावरण में हुई। अधिवक्ता सुरेंद्र कुमार मिश्रा ने जानकारी साझा करते हुए बताया कि देशभक्ति से ओतप्रोत 26 दिसंबर तक चलने वाले कार्यक्रमों के शुभारंभ में क्रांतिवीरों के वेशभूषा में बच्चे और सारी टीमों की परेड ने वड़धामना के ग्रामवासियों का मन मोह लिया। ऐसा प्रतीत हो रहा था कि समस्त परिसर व रहिवासी देशभक्ति के रंग में रंग गए हो। अति सुंदर रंगोली का निर्माण प्रतिमा संजय राव द्वारा किया गया। परेड में बच्चों का उत्साह देखते ही बन रहा था। कार्यक्रम का सफल संचालन अधिवक्ता सुरेंद्र मिश्रा द्वारा किया गया। कार्यक्रम के दौरान प्रमुखता से विपिन अनेजा, अंजनी बंसल, सचिन डोनाटकर, चंदू गोंडाने, संजय राव, वीरेंद्र चौधरी, गोविंदा माले, कपिल वर्मा, नवीन शर्मा, भेलेंद्र भोंगाड़े, कपिल यादव, अशोक यादव, मनोज गुप्ता, संदीप कनौजिया, अरविंद मिश्रा, रामेश्वर काले, अखिलेश सिंह, आकाश गोंडाने, देवीदास भाजीपाले, सुरेंद्र मिश्रा एवं आजाद यूथ फोर्स वड़धामना की टीम मौजूद रही। भारतीय जनता पार्टी छिंदवाड़ा जिला की ओर से पूजा लॉन परासिया रोड में तीन दिवसीय जिला प्रशिक्षण वर्ग का आयोजन किया गया था। इस तीन दिवसीय प्रशिक्षण वर्ग के दूसरे दिन विधायक गिरीश व्यास को प्रमुख वक्ता के रूप में आमंत्रित किया गया था। उन्होंने वैश्विक परिदृश्य और इसका भारत पर प्रभाव विषय पर अपने विचार रखे। इस प्रशिक्षण वर्ग में सौंसर विधानसभा क्षेत्र के पूर्व राज्य मंत्री विधायक नाना मोहोड़, पूर्व विधायक रमेश दुबे, ताराचंद बाबरिया, सिवनी के पूर्व अध्यक्ष परमजीत ब्रिज, ग्रामीण जिला अध्यक्ष बंटी शाहू, शहर अध्यक्ष और सभी कार्यकर्तागण बड़ी संख्या में उपस्थित थे। विधायक गिरीश व्यास ने भारत की विदेश नीति पर विस्तृत तरीके से जानकारी दी। हाल ही में अब्दुल मजीद संस्था द्वारा संचालित Abdul Majeed private industrial training institute Lonara के 2020-21 के छात्रों के इंडस्ट्रियल विजिट का आयोजन किया गया। अब्दुल मजीद आईटीआई लोणारा में इलेक्ट्रिकल और फिटर ट्रेड के तमाम प्रशिक्षणार्थियों को ट्रेनिंग दिया जाता है। युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए इस कोर्स द्वारा आवश्यक कौशल का विकास किया जाता है। इससे उन्हें आसानी से रोजगार प्राप्त होता है। इसमें इंडस्ट्रियल विजिट एक महत्वपूर्ण उपक्रम है, जिससे छात्र कंपनी में चलने वाले कार्यों को बारीकी से देखते हैं। आईटीआई के प्राचार्य सैयद रिजवान अली ने औद्योगिक भेंट के महत्व को अवगत कराते हुए प्रशिक्षणार्थियों को जीएसडब्ल्यू स्टील कलमेश्वर Nagpur एरिया में औद्योगिक भेंट का आयोजन कर उन्हें कंपनी में चलने वाले कार्यों की जानकारी दी। कच्चे माल का उपयोग कर एल्यूमिनियम कोटेड आयरन शीट को कैसे पॉलिश किया जाता है, इसके बारे में बताया। उपकरण खराब होने पर कैसे उसे रिपेयर किया जाता है, इसकी जानकारी कंपनी के assistant manager P Rajswamy, senior manager Rinku Singh ने दी तथा उन्होंने आश्वासन दिया कि नई टेक्नोलॉजी के बारे में गेस्ट लेक्चर लेने वे महाविद्यालय में जरूर आएंगे। इस औद्योगिक भेंट में प्राचार्य अली के साथ साथ प्राध्यापक शुभम, इलेक्ट्रिकल फिटर ट्रेड के प्रशिक्षणार्थी मौजूद थे।
पूर्व Nagpur की जनता की मांग पर स्कूल, कॉलेज के युवक युवतियां एवं बुजुर्गों के लिए आधार कार्ड का भव्य शिविर आई पार्वती भवन के पास नगर सेवक ज्ञानेश्वर नाना झोड़े के जनसंपर्क कार्यालय में आयोजित किया गया। आधार सेवा केंद्र एवं महानगर बहुउद्देशीय युवा शक्ति संस्था का भी इस पहल में सहयोग रहा। हाल ही में जिलाधिकारी विमला आर को ज्ञापन सौंपकर इस पहल में सहायता प्रदान करने की मांग की गई थी। जिलाधिकारी द्वारा आधार कार्ड की यंत्रणा एवं ऑपरेटर उपलब्ध कराए गए। इस शिविर को बेहतरीन प्रतिसाद मिला और सैकड़ों लाभार्थियों ने शिविर का लाभ लिया। नए Aadhaar card, Aadhaar update, Aadhaar card biometric update, Aadhaar card mobile update आदि सुविधाओं का लाभ लाभार्थियों ने लिया। इस शिविर में बाबा नानक कनिष्ठ महाविद्यालय की प्राचार्य सुनीता बजाज, रेखा नायर ने भेंट देकर तमाम ऑपरेटर का स्वागत किया एवं संस्थाओं के पदाधिकारियों का आभार माना। इस अवसर पर नगर सेवक ज्ञानेश्वर नाना झोड़े, गोपाल नेउलकर, रूपचंद झाड़े, विठल चोंदे, नागोराव हटवार, विनायक बदले, विजय सिंह चौहान, सुनील ढेंगरे, भिजराज ठाकरे, राजू महाकालकर, असलम शेख, राजेंद्र क्षीरसागर आदि उपस्थित थे। लाभार्थी इस शिविर का लाभ ले, ये अपील पूर्व नगर सेवक नाना झोड़े ने की है। डॉक्टर उत्कर्ष शाह ने लोगों से आग्रह किया है कि वे कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर घबराए नहीं। जाने माने critical care specialist doctor Shah ने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट में असामान्य रूप से बड़ी संख्या में नोवेल म्यूटेशंस होते हैं। तीस से अधिक म्यूटेशन स्पाइक प्रोटीन पर है, जो अधिकांश वैक्सीन को टारगेट करते हैं। पहले से बनी वैक्सीन इस पर असरदार तरीके से काम करेगी भी या नहीं, इस विषय पर अध्ययन जारी है। विश्व स्वास्थ्य संगठन भी वर्तमान में स्पष्ट रूप से ये नहीं बता पा रहा है कि ओमिक्रॉन से फैलने वाले संक्रमण को रोकना आसान होगा या फिर इसके परिणाम स्वरूप गंभीर बीमारियों का फैलाव होगा। इसके लक्षण आमतौर पर बहुत हल्के होते हैं और इसमें हल्का शरीर दर्द, थकान, सिर दर्द, बुखार और खांसी शामिल है। अल्फा और डेल्टा वेरिएंट जो ब्रिटेन और भारत में पहली बार मिले थे, उनमें ओमिक्रॉन वेरिएंट से भी अधिक गंभीर लक्षण थे। अभी वैश्विक स्तर पर निन्यानवे प्रतिशत मामले डेल्टा वेरिएंट्स के कारण आ रहे हैं। अतः शाह ने वैक्सीन लगवाने और प्रशासन तथा स्वास्थ्य विभाग द्वारा समय समय पर जारी कोरोना गाइडलाइन मानने का आह्वान किया है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की लोक कल्याण दृष्टि विषय पर आयोजित संगोष्ठी की अध्यक्षता करते हुए कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के विचार दर्शन सबके साथ समानता, न्याय और समान अवसर के विचारों पर केंद्रित थे। महापरिनिर्वाण दिवस पर आयोजित संगोष्ठी में मुख्य अतिथि के रूप में महाराष्ट्र विधान परिषद के पार्षद डॉक्टर रामदास आंबटकर तथा वक्ता के रूप में विश्वविद्यालय के साहित्य विद्यापीठ के सहायक प्रोफेसर युवा आम्बेडकरवादी डॉक्टर सुनील कुमार सुमन उपस्थित थे। कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने भव्य समरस सामाजिक संरचना के लिए योगदान दिया है।
उन्होंने देश धर्म को सबसे बड़ा धर्म माना था। डॉक्टर आम्बेडकर ने संविधान में भी मनुष्य के आनंदमय जीवन के लिए महत्वपूर्ण प्रावधान किए हैं और सबके साथ न्याय तथा कल्याण की बात की है। संविधान हमें समाज कल्याण, न्याय, समता और बंधुता का आश्वासन देता है। प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि डॉक्टर आम्बेडकर के विचारों का वास्तविक मूल्यांकन होना चाहिए। इसके सूत्र हमें उनके लेखन में दिखाई देते हैं। डॉक्टर आम्बेडकर ने बुद्ध धम्म का जो रास्ता अपनाया था, वह संवाद और साथ चलने का रास्ता है। मध्य भारत के सबसे बड़े और 75 वर्ष पुराने व्यापारिक संगठन the wholesale grain and seeds merchant association ने एशिया के सबसे बड़े कलमना मार्केट के नवनियुक्त सभापति शेख अहमद पटेल, उपसभापति प्रकाश नागपुरे, व्यापारी संचालक प्रकाश वाधवानी, अतुल सेनाट और हमाल प्रतिनिधि किशोर पालांदुरकर का सत्कार किया। कलमना मार्केट यार्ड प्रशासकीय भवन में सभापति के कार्यालय में एसोसिएशन के अध्यक्ष संतोष कुमार अग्रवाल, कार्यकारी सदस्य ऋषभ जेजानी, जयेश शाह और राजेश मदरानी ने सभी का शॉल, श्रीफल और बुके देकर सत्कार किया। अध्यक्ष संतोष कुमार अग्रवाल ने बधाई देते हुए उम्मीद जताई कि अब कमेटी और पदाधिकारियों का चयन होने के बाद कलमना मार्केट के सभी समस्याओं का समाधान होगा और विकास के सभी गतिरोध अब समाप्त होंगे। कलमना में विकास कार्य और व्यापारियों की समस्याओं का समाधान होने से तकलीफें खत्म होगी और व्यापार करने के अवसर बढ़ेंगे। व्यापारी प्रतिनिधि प्रकाश वाधवानी, अतुल सेनाट जैसे अनुभवी संचालक, सभापति शेख अहमद पटेल और उपसभापति प्रकाश नागपुरे के नेतृत्व में एक अनुभवी टीम जल्द ही पूरे कलमना में विकास लाएगी। सभापति शेख अहमद पटेल ने उनके सत्कार के लिए आभार माना और कहा कि सभी के सहयोग से कलमना मार्केट की सभी समस्याओं का शीघ्र समाधान होगा। कांग्रेस और शरद पवार के नेतृत्व वाली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गलत रवैया ओबीसी समुदाय के लिए हानिकारक साबित हो रहा है। इसलिए ठाकरे सरकार आर्थिक तंगी का बहाना बनाकर राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को निधि उपलब्ध नहीं करवा रही है। ओबीसी आरक्षण को कमजोर करने और राजनीति में ओबीसी के अस्तित्व को खत्म करने की साजिश रची जा रही है। यह आरोप लगाते हुए भाजपा के शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके और ग्रामीण अध्यक्ष अरविंद गजभिये ने एक बयान में कहा कि इस साजिश का पर्दाफाश सुप्रीम कोर्ट ने किया है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य के स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी के लिए आरक्षित 27% सीटों के लिए मतदान स्थगित कर दिया है। ओबीसी के आरक्षण को बहाल करने के लिए इस समुदाय के राजनीतिक पिछड़ेपन को साबित करना जरूरी था। इस उद्देश्य के लिए गठित राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपना काम शुरू नहीं किया, क्योंकि ठाकरे सरकार ने धन या किसी और तरीके से सहायता नहीं दी थी। कांग्रेस तथा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने राजनीति में ओबीसी समुदाय के अस्तित्व को समाप्त करने की ठान ली है। दटके ने यह भी आरोप लगाया कि सरकार ने जानबूझकर अदालत द्वारा निर्धारित प्रक्रिया में देरी करके आयोग के विचार विमर्श में बाधा डाली है। कोरोना के नए संस्करण ओमिक्रॉन के संभावित खतरे के मद्देनजर सुरक्षा कारणों से Nagpur शहर में विदेश से आने वाले प्रत्येक यात्री के लिए कोरोना परीक्षण अनिवार्य हो गया है। ये निर्देश मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी द्वारा दिए गए हैं। ओमिक्रॉन के संभावित खतरे को लेकर स्वास्थ्य व्यवस्था को तैयार करने के संबंध में मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने मंगलवार को एक विशेष बैठक बुलाई। बैठक में अपर आयुक्त राम जोशी, चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर समेत तमाम जोन के स्वास्थ्य अधिकारी मौजूद रहे।
दुनिया भर में ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमण का खतरा बढ़ गया है। दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और बोत्सवाना ओमिक्रॉन के उच्च जोखिम वाले देश हैं। ऐसे में इन देशों से आने वाले यात्रियों के संबंध में विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। इन तीनों देशों से हवाई अड्डे पर या किसी भी यातायात माध्यम से आने वाले यात्रियों की विशेष जांच और स्क्रीनिंग की अलग से व्यवस्था करें। आने वाले हर यात्री का कोरोना टेस्ट होना चाहिए। यदि कोई यात्री परीक्षण के दौरान कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो संबंधित पॉजिटिव मरीज के सैंपल मेडिकल मेयो या एम्स भेजे जाए। ये निर्देश मनपा आयुक्त ने दिए हैं। उन्होंने उपरोक्त तीन उच्च जोखिम वाले देशों के अलावा अन्य देशों से आने वाले यात्रियों के भी कोरोना परीक्षण करने के निर्देश दिए। नंदनवन जगनाड़े चौक में निर्माण किए गए ट्रांसपोर्ट प्लाजा का बड़े पैमाने पर व्यवसायीकरण किया गया, जिसमें पूरी तरह से Nagpur सुधार प्रन्यास के अधिकारी तथा पदाधिकारी जिम्मेदार हैं। नाग नदी Nagpur शहर की धरोहर है, लेकिन इसी नाग नदी की सुरक्षा दीवार निर्माण करने का कार्य Nagpur सुधार प्रन्यास ने किया है। इस संदर्भ में विधायक कृष्णा खोपड़े ने बार बार मनपा प्रशासन को शिकायत की। विधानसभा के सभागृह में भी इस विषय को उठाया गया। राज्य सरकार को पत्र लिखा गया, तब जाकर महानगर पालिका प्रशासन की नींद खुली तथा नेहरू नगर जोन के सहायक आयुक्त ने Nagpur सुधार प्रन्यास के संबंधित कार्यकारी अभियंता को पत्र भेजा है। जल्द ये कार्रवाई शुरू की जाएगी। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस पर अखिल भारतीय धम्म सेना व इंदौरा बुद्ध विहार कमेटी की ओर से इंदौरा बुद्ध विहार में स्थित डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका विनम्र अभिवादन किया गया। इस अवसर पर महाबोधि महाविहार के प्रणेता एवं धम्मनायक भदंत आर्य नागार्जुन सुरई सासाई व भिक्षु भिक्षुणी संघ के तमाम पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। शुरुआत में भदंत ससाई ने उपस्थित उपासक उपासिकाओं को पंचशील, बुद्ध वंदना, धम्म वंदना एवं संघ वंदना करवाई। इस अवसर पर भीमगीत का भी सामूहिक गायन किया गया। इसके पश्चात महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के जीवन और उनके नेक कार्यों पर प्रकाश डाला गया। इसके पश्चात कार्यक्रम समाप्त हुआ। संजय गांधी निराधार योजना के Nagpur शहर पूर्व अध्यक्ष महेंद्र राउत ने इस योजना की तकरीबन 1900 लाभार्थी की जानकारी वाली शीट सदर पुलिस स्टेशन के गंगा काचूर को सौंपी और साथ ही इस योजना की पूरी जानकारी भी उन्हें दी। इस योजना में काफी गड़बड़ी एवं अनियमितताएं चल रही है। तहसीलदार ने इस योजना में घोटाले की सदर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है। 2017 के बाद से ऑफलाइन सुविधा बंद हो जाने से प्रक्रिया ऑनलाइन माध्यम से जारी है। उसके बाद स्थानीय प्रशासन ने करीब 1500 और लाभार्थी जोड़े हैं। 2017 में जितने लाभार्थी थे उनका पैसा नहीं आ रहा है। लाभार्थियों की लिस्ट में गड़बड़ी होने के कारण सरकार ने लाभार्थियों का पैसा रोक दिया। इस अवसर पर महेंद्र राउत के साथ गजानन अंतुरकर, शोभा पटेल, भास्कर चांदेकर, अरविंद गुंजनवार, नंदा भोयर, श्रीपद पटेल आदि उपस्थित थे। राउत ने जल्द से जल्द इस मामले में उचित कार्रवाई करने की मांग की है।
अखिल दिगंबर जैन सैतवाल संस्था पूर्व Nagpur द्वारा भगवान महावीर दिगंबर जैन मंदिर महावीर नगर में देश का सर्वाधिक प्रसारित जैन तिथि युक्त आर्य नंदी दिनदर्शिका 2022 का विमोचन और वितरण हुआ। अखिल दिगंबर जैन सैतवाल संस्था के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नितिन नखाते, पूर्व विदर्भ के सचिव राजेंद्र नखाते, अखिल दिगंबर जैन सैतवाल संस्था पूर्व Nagpur के अध्यक्ष श्रीकांत तुपकर, सचिव उमेश फुलंबरकर की प्रमुख उपस्थिति में ये कार्यक्रम संपन्न हुआ। आर्यनंदी दिनदर्शिका में संपूर्ण भारत के दिगंबर जैन क्षेत्रों की संपर्क सूची, जैन ध्वज की उपयुक्त जानकारी, पंचांग, दशलक्षण धर्म की संक्षिप्त जानकारी, प्रमुख शहरों के धर्मशालाओं का पता, तीर्थकारों की पंचकल्याण तिथि, जैन आचार्यों, मुनिराजों के अवतरण दिवस, दीक्षा तिथि, प्राणायाम के लाभ, अल्पसंख्यक समुदाय के लिए सरकारी योजनाएं आदि जानकारी मुख्य रूप से दी गई है। समारोह में संदीप पोहरे, अमोल भुसारी, सुदेश पोहरे, मनोज मानेकर, अतुल महात्मे, अभिजीत पलसापुरे, अनूप गिल्लूरकर, सचिन येलवटकर, अमोल सोईतकर, विशाल चाणेकर, गौरव अवथनकर, अमोल बंड, तुषार वेखंडे, दिलीप जगताप, कुणाल गड़ेकर, निशित जगताप, शौर्य वेखंडे आदि उपस्थित थे। इस सर्दी के मौसम में संजोत सेवाभावी संस्था द्वारा गरीबों, जरूरतमंदों, बुजुर्गों और अनाथों को कंबल और नाश्ते का वितरण किया जा रहा है। संजोत परिवार Nagpur में पिछले 10 साल से किसी न किसी रूप में सेवा कार्य कर रहा है। इसी जिम्मेदारी का निर्वाह करते हुए हाल ही में संस्था के पदाधिकारियों ने छोटा ताजबाग, राजा बादशाह मंदिर, तुकड़ोजी चौक, गणेशपेठ बस स्टैंड, शनि मंदिर, मीठानीम दरगाह, बर्डी लोहापुल, रेलवे स्टेशन और यशवंत स्टेडियम के आसपास फुटपाथ पर जरूरतमंद लोगों में कंबल वितरित किए। इस अवसर पर संजोत परिवार के प्रमुख अमोल जुमले, सह प्रमुख केतन करिंगवार, वित्त प्रमुख चेतन करिंगवार, सह वित्त प्रमुख राहुल सुनकरवार, प्रचार विभाग आनंद गायकवाड़, मोहन अंबुलकर और सुनील नवघरे, मनोज कवाले, संदीप मालवे, राम घरजोड़े, जिमी चावला आदि उपस्थित थे। पूज्य हीरानगर सिंधी पंचायत के वर्ष 2021-2023 की कार्यकारिणी गठित की गई। नई कार्यकारिणी में अध्यक्ष अर्जुन जग्यासी, उपाध्यक्ष शंकर मूलचंदानी व परमानंद विधानी, महासचिव अनिल खियानी, सचिव तुलसीदास अलवानी व नरेश नैनानी, कोषाध्यक्ष राजकुमार सोनी को चयनित किया गया है। देवीदास अलवानी को मार्गदर्शक बनाया गया है। कार्यकारिणी में ज्ञानचंद वासवानी, वासुदेव भक्तानी, किशोर मोटवानी, गोपाल जनियानी, रवि मुल्तानी, महेश मेघानी, महेश भटेजा, अशोक सतीजानी, उमेश अलवानी, राजेश आहूजा सदस्य के पद पर चुने गए, जबकि दीपक वलेजा, संगीता दलवानी, मानसी राजानी व सोना बुधवानी को मनोनीत सदस्य चुना गया है। मोमिनपुरा परिसर में रेलवे ओवरब्रिज केंद्रीय मार्ग निधि के अंतर्गत एमआरआईडीसी द्वारा कड़बी चौक से मोमिनपुरा टिमकी तक बनाया जा रहा है। कड़बी चौक से पहलवान बाबा दरगाह गार्ड लाइन तक करने की मांग ऑनलाइन इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन Nagpur के एक शिष्टमंडल ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपते हुए की। पुलिया को लेकर जनता में आक्रोश है। मोमिनपुरा ओवरब्रिज को जल्द से जल्द रद्द करने की मांग जनता कर रही है।
मोमिनपुरा ओवरब्रिज बन जाने से ओवरब्रिज के नीचे असामाजिक तत्व सक्रिय हो जाएंगे और कई लोग बेरोजगार होंगे। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जिलाधिकारी के माध्यम से संबंधित मंत्रालय को पत्र भेजकर मोमिनपुरा टीम की गुप्ता चक्की तक बनाए जा रहे इस पुलिया को कड़बी चौक से गार्ड लाइन तक बढ़ाने की मांग की है। इस अवसर पर शहर अध्यक्ष जावेद अख्तर, शहर उपाध्यक्ष जुल्फिकार अहमद शानू, शाहिद नूरा, यूथ अध्यक्ष वकार अंसारी, मोहम्मद मुजफ्फर अंसारी, अहफाज पटेल, उत्तर Nagpur अध्यक्ष नसीम अख्तर, वसीम खान, रिजवान अंसारी, इरशाद अंसारी, इकराम खान, शारिक जमाल आदि कार्यकर्ता पदाधिकारीगण उपस्थित थे। परशुराम सर्वभाषीय ब्राह्मण संघ और विप्र फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित स्वर्गीय Rikhabchand Sharma memorial big bash cricket tournament का आयोजन लकड़गंज स्थित एक मैदान में संपन्न हुआ, जिसमें शहर के आठ विभिन्न ब्राह्मण संगठन के युवा खिलाड़ियों ने भाग लिया। स्पर्धा में Paliwal united Parashar eleven, Pushkarna contra royal Dadhich, Parik brigade, century warriors ने खिताबी चुनौती पेश की। चार लीग स्पर्धा, दो सेमीफाइनल के बाद फाइनल मैच में बहुत ही रोमांचक मोड़ पर जाकर आरजीबीएस ने यह कड़ा मुकाबला द गार्डिनियर्स से छीनकर जीत हासिल की है। इस आयोजन में प्रमुखता से खेल मंत्री सुनील केदार उपस्थित थे। उन्होंने इस अवसर पर युवाओं को खेलों से जोड़ने की जरूरत पर विशेष जोर दिया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक गिरीश व्यास, विधायक कृष्णा खोपड़े, रामकिशन ओझा, उमाकांत अग्निहोत्री, अतुल कोटेचा, विनोद चतुर्वेदी, महेश बंग, डीके तापड़िया, हेमंत गांधी, जयप्रकाश गुप्ता, श्रीकांत देशपांडे, घनश्याम शर्मा, वसंत पालीवाल, महेश पुरोहित, सतीश पुरोहित प्रमुख रूप से उपस्थित थे। आयोजन समिति के अध्यक्ष संजय पालीवाल द्वारा उपस्थित अतिथियों का सत्कार किया गया। रजनीगंधा इवेंट और अमरावती के शहनाई ग्रुप के गायकों ने संयुक्त रूप से मधुर गीतों का प्रदर्शन करते हुए रसिकों का दिल जीत लिया। दर्शकों ने तालियों की गड़गड़ाहट से शो आयोजकों और गायकों की सराहना की। रजनीगंधा इवेंट्स Nagpur और शहनाई ग्रुप अमरावती की ओर से लक्ष्मीनगर स्थित साइंटिफिक हॉल में संगीत शो का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की परिकल्पना रजनीगंधा के निदेशक परिणीता मातुरकर और शहनाई के निदेशक दिनकर पांडे द्वारा की गई थी। अविका पुरी, रमणी शाहकार और दिया वाधवानी ने नृत्य प्रस्तुत किया, जबकि कैलाश बेलिया, आर्य विघ्ने, बाला साहेब, गीता बावनकर, एम वी पारधे, प्रतीप सरोदे, राकेश कासरे, रोशनी संगोडकर, सुनंदा शाहकार, सुषमा देशमुख, तुषार रंगारी और विजय श्रीरंग ने विभिन्न गीतों का प्रदर्शन किया। अविका पुरी ने नृत्य के माध्यम से गुरु को नमन कर कार्यक्रम की शुरुआत की। बाला साहेब और परिणीता ने याद किया दिल ने ये टाइटल सॉन्ग का प्रदर्शन किया और दर्शकों को कार्यक्रम की झलक दिखाई। रोशनी संगोडकर ने गीत शीशा हो या दिल हो का प्रदर्शन करने के बाद रुमानी ने फुर्तीली लावणी का प्रदर्शन कर तालियां बटोरी। दिनकर पांडे ने आज मौसम बड़ा बेईमान, ए गुलबदन, क्या मिली है ऐसे लोगों से जैसे, और बाला साहेब ने आर्या के साथ यूं ही हम तुम मुझसे बात करती हो जैसे गीतों की प्रस्तुति दी।
लोकमत चौक Nagpur स्थित एचपी कुरियर एंड लॉजिस्टिक्स के विदर्भ कार्यालय का शुभारंभ विश्व हिंदू परिषद के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया, निकुंज पारेख, एचपी कुरियर और लॉजिस्टिक्स के संस्थापक सदस्य एवं भारत के प्रमुख सुनील कुमार राजलीवाल के हाथों किया गया। इस अवसर पर विदर्भ के पदाधिकारी इस अवसर पर विदर्भ के पदाधिकारी कुमार कटारिया, माधव खुराना, विदर्भ के प्रभारी नितिन साहे, राजा शुक्ल और प्रफुल्ल ठवले ने अतिथियों का स्वागत किया। एचपी कुरियर एंड लॉजिस्टिक्स पहले से ही दिल्ली, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, बड़ौदा, बैंगलोर, हैदराबाद जैसे सभी मेट्रो शहरों में काम कर रहा है। इस विदर्भ कार्यालय की शुरुआत से एचपी कुरियर एंड लॉजिस्टिक्स घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय कुरियर और लॉजिस्टिक्स व्यवसाय में सेवाएं प्रदान करने में अधिक सक्षम होगा। ये उम्मीद कंपनी के वरिष्ठ अधिकारियों ने जताई है। मारवाड़ी युवा मंच की Nagpur शाखा की नई कार्यकारिणी के शपथ ग्रहण समारोह की अध्यक्षता हिंगना में अखिल भारतीय मारवाड़ी सम्मेलन के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग ने की। शपथ ग्रहण अधिकारी के रूप में महाराष्ट्र क्षेत्रीय मारवाड़ी युवा मंच के प्रदेश अध्यक्ष उमेश पंचरिया ने नई कार्यकारिणी को पद की शपथ दिलाई। इस अवसर पर महाराष्ट्र क्षेत्रीय मारवाड़ी सम्मेलन के आयोजन मंत्री वीरेंद्र प्रकाश धोका, महाराष्ट्र क्षेत्रीय मारवाड़ी सम्मेलन राज्य महामंत्री निकेश गुप्ता, महाराष्ट्र क्षेत्रीय मारवाड़ी युवा मंच के प्रदेश उपाध्यक्ष मनोज अग्रवाल, Nagpur जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, मारवाड़ी युवा मंच विदर्भ प्रमुख महेश बंग, अध्यक्ष राजेश अग्रवाल, पूर्व अध्यक्ष अजय मल, निशांत गांधी, संजय पालीवाल, सुधीर बाहेती, अतुल कोटेचा आदि मान्यवर उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग ने कहा कि मारवाड़ी युवा मंच किसी एक समुदाय का नहीं बल्कि सभी समुदायों के युवाओं का संगठन है। इस संगठन का मूल राजस्थान है। इस संगठन के माध्यम से हमारी बोली, हमारी संस्कृति को विकसित करने का कार्य निरंतर चलता आ रहा है और मारवाड़ी युवा मंच द्वारा देश के जिन क्षेत्रों में मारवाड़ी युवा मंच की शाखाएं हैं, वहां आम जनता के कल्याण के लिए विभिन्न गतिविधियां की जा रही है।
तो Nagpur_Hulchul में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।